स्टूडेंट्स हाव यू वेलकम बैक तो माई चैनल प्रिवलेंट क्लासेज एड एडिफिकेशन हमने वद पढ़ लिया था पार पढ़ लिया था एनरजी पढ़ लिया था आज हम पढ़ेंगे कंजर्वेशन ऑफ एनरजी जो एनरजी है वो कंजर्व होती है कंजर्वेशन लॉव द गन्सक्रवेशन अफ एनरजी किया या किनाता आप एनरजी को क्या कर सकते है प्रेड्यूस कर सकते हैं और नहीं आप स्कूर्ट कर सकते हैं एक फ़र्म से दूसरे फॉर्म में बदल जाती इसको आज छोटे से प्रूफ करने की कोशिश करता है हम यहा इनर्जी इसमें क्या होगा कि जो total energy में mechanical energy की बात करें जो दो तरगे kinetic energy and potential energy कैने कि इनर्जी किसके sum के equal होगी kinetic energy plus potential energy आज इसी को प्रूफ करने की कोशेश करते है कि हर point पे हर चगे पे दोनों ये energy का sum क्या रहता है equal रहता है हम माल लेते हैं कि ये surface है ground surface है earth का surface है इस surface पे यहाँ पे एक ball पड़ी है इसके हम 3 condition ले लेते हैं ये ball A condition पे है फिर B पे आएगी और leg nast C पे आएगी ये जो A point है ये कितनी height पे है? H height पे ये पूरी height कितनी है? H और A से B के बीच का gap कितना है? X B से C के बीच का difference है H minus X क्या इतनी बात समझे हुआ है? हमने क्या किया हम conservation of energy को proof करने की कोशिश कर रहे है और उस proof में सबसे पहले हमने ground surface assume किया ये ground surface है और एक ball यहाँ A position पे पड़ी है ये जो A point है वो ground surface है कितनी distance पे? H height पे है H उचाई पे है और इस ball का जो mass है वो कितना है? M अब यहाँ से जब ball नीचे गेर रही है हम एक एक point को देखेंगे तीनो point पे हम उसकी total energy निकालेंगे तो point first पे A पे अगर हम A पे बात करें क्योंकि अभी ball rest position में है motion नहीं हो रहा है और उसकी position की वज़े से जो energy होती है वो कंसी energy होगी? potential energy तो यहाँ पे potential energy कितनी हो जाएगी? हमने बढ़ा है potential, gravitation, potential MgH और जो kinetic energy होगी वो क्या होगी? zero क्योंकि motion नहीं हो रहा है तो total energy किसके equal होगी? MgH के equal होगी this is equation number first clear है? अब अगर हम B position पे लेते हैं position at B जब यह move करके कहां आ जाएगी? B position पे आ जाएगी यानि उसका displacement कितना हुआ? वो हमें देखना है displacement हमेशा final से initial position पे होता है तो पहले तो हम देख लेते हैं इसकी potential energy B position पे potential energy क्या होगी? यह M acceleration due to gravity और H H मतलब कितनी height पे है? तो यह height कितनी है? H minus X तो यह हो जाएगा H minus X यह होगी potential energy अगर हम इस point पे kinetic energy लेंगे kinetic energy का formula होता है half MV square मेरे पास V square नहीं है इसको find करने के लिए हम second equation अगर मैं मालूं के initial velocity 0 है तो यह V square minus U square is equals to 2AS और acceleration यहां पे क्या है? G यहां जो U square है वो हो गया 0 क्योंकि initial velocity 0 यानि V square किसके equal हो गया? 2GS S क्या है यहां पे? displacement है और displacement कितना हो गया? X यानि V square किसके equal हो गया? 2GS के तो मैं यहां क्या लिख सकते हूं? kinetic energy क्या हो जाएगा? half M V square की जगे पे हो गया 2GS अगर हम total energy देखे तो total energy potential energy plus kinetic energy तो यह हो जाएगा MGH minus X plus Mg और यह 2 से 2 गया तो MgX open किया MGH minus MgX plus MgX यह minus plus cancel MGH यानि potential energy total energy यहां पे भी कितनी आ लिए MGH point A पे भी कितनी थी? MGH अब हम point C पे देख लेते हैं तो point C पे आप देखे मैं यहां उपर कर रहे हैं अब यहां पे क्यूंकि object ने अपनी पूरी कितनी पाट ट्रेवल कर लिया पूरी हाइट के इक्वल कर लिया यानि यहां पे point C पे kinetic energy क्या होगी? half MV square और यहां half M यह देखो V square is equal to 2AS तो acceleration क्या होगी है? 2G तो यह मैंने लिखा 2G और पूरा displacement 2GH तो 2 से 2 गया kinetic energy होगी MGH और point C पे क्यूंकि height 0 होगी है पूरा ground पे आ गया है तो potential energy 0 यानि overall energy कितनी हो जाएगी? MGH हो जाएगी तो हमने देखा कि A point पे B point पे C point पे total energy यानि sum energy का sum क्या है? similar आ रहा है constant आ रहा है और यही law of the conservation of energy है तो इसको इस तरह से derive कर सकते हैं next video में हम numericals करेंगे तो आप इतना पढ़के रखें तब आपको आसानी से समझ में आएगा Have a nice day Bye